बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुडे रहे ये वाट्सप बॉलिवुट के साथ राधा मंगेशकर एक भारती गाईका और संगीत कार हैं जो प्रमुक रूप से मंगेशकर परिवार की तीसरी पीडी की तौर पर चानी जाती हैं उनके दादा दिनानात मंगेशकर एक प्रसिद्ध मराथी ठीएटर अभिनेता नाट्य संगीत कार और हिंदुस्तानी शास्त्री गायक थे लोगपे भारती गाईका लता मंगेशकर आशा भोसले उशा मंगेशकर और मीना खादिकर उनकी मोसी हैं संगीत की 6 वाले परिवार में पली बड़ी राधा हमेशा संगीत से प्रेरित रही हैं उन्होंने बहुत ही कम उम्र में संगीत में रुची विकसित कर लिया था और 7 साल की उमर में अपने पिता से गायन सीखना शुरू कर दिया था बच्पन में उन्होंने दिक्षा समारो गंडा बंधन किया था समारो के दरान उनके पिता और एक संगीत गुरू के रूप में उनकी कलाई पर एक तहागा बांधा नौ साल की उम्र में उन्होंने अपने पिता के साथ भाव, सरगम, मराठी और हिंदी में कुछ प्रसिद्ध भारती सिनमाई और नाटे गीतों की एक संगीत यात्रा में मंचपर परफॉमेंस करके अपने संगीत करियर की शुरुआत की इसके बाद उन्होंने शिव कल्यान राजा नच्छतरन चे देने, अक्षय जाने, अभंगा जाने, दिल की नजर से और दीदी अनी मी जैसे स्टेज शो किये पिता की सीख और गाइडन्स के साथ राधा मंगेश कर एक सोलो स्टेज आर्टिस्ट के रूप में उभरी उन्होंने महारास्ट्रे लेकर पूरे देश और विदेश में ट्रैवल कर अपने कॉंसर्ट किये हैं राधा एक बात सोच कर आगे बढ़ती हैं कि अपने यूनिक स्टाइल को देखते हुए इंसान को सही चुनाव करना होता है वो हिंदुस्तानी शास्त्री संगीत की विशेशग्य हैं और उन्होंने अपनी शैली में अपनी विरासत बनाई है राधा मंगेशकर ने मराठी, हिंदी और बंगाली भाशा में कानेगाए हैं उन्होंने कई एल्बम भी रिलीज किये हैं जिने अच्छा रिस्पॉंस भी मिला है राधा मंगेशकर हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक में एक्सपोर्ट है राधा मंगेशकर ने रिशिकेश, रनारे, जितेंद्र अभयंकर, विभावरी आप्टे, सुवन्ना माटे का ओकर और राजेश दातारे जैसे कई लोग प्रिय भार्ती गायकों के साथ मंच शेर किया है कहा जाता है कि स्वर को किला लता मंगेशकर अपनी भती जी राधा मंगेशकर से सबसे करीबी थी साल 2009 में लता मंगेशकर ने भती जी राधा मंगेशकर की सोलो एलबम नाव भूल भुलय या शमी रिलीज किया एलबम में पांच ट्रेक शामिल थे राधा भगवान गनेश की बहुत बड़ी भक्त है और वो अकसर बपा के दर्शिन करने जाती है राधा को अपनी उपलबधी के लिए कई अवर्ट से नवाजा भी गया है आप इस स्टोरी के बारे में क्या कहेंगे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अब आकी खबरों के लिए बने रहें वाट्स अप बॉलिवुड के साथ